अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, फलों के बादशाह आम का सीज़न चल रहा है। आम साल में एक बार आता है और आमों से बेशुमार रेसिपीज़ बनाई जाती हैं, जिनमें से एक आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आज हम Mango Fresh Cream Cake बग़ैर ओवन के बनाएंगे, जिसका जायका और फाइनल लुक बिल्कुल प्रोफेशनल bakers की तरह तैयार होगी। Dry ingredient को इस तरह से लेवल कर लेंगे। 1 Cup मैदा, 2 खाने के चम्मच Corn flour, 1 चाय का चम्मच baking powder को मिक्स करेंगे और 3 से 4 बार अच्छी तरह से छान लेंगे। एक बॉल में 4 अंडे तोड़ के डालेंगे और इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। 3-4 Cup चीनी बारीक पिसी हुई लेंगे और उसे भी अंडों के साथ ही बीट करेंगे। थोड़ी थोड़ी चीनी डाल के अंडे बीट करते जाएंगे। अंडों के मिक्सचर को 6 से 7 मिनट बीट करेंगे। ये बिल्कुल फ्लफ़ी फॉर्म में आ जाएगा। जितने अच्छे अंडे बीट होंगे हमारा स्पंज उतना ही अच्छा तैयार होगा। अंडे बीट हो चुके हैं, अब इसमें Dry ingredient का मिक्सचर शामिल करेंगे। हल्के हल्के हाथों से केक के बैटर को मिक्स करेंगे, ओवर मिक्स नहीं करना। 4 टेबलस्पून गर्म पानी और 3 टेबलस्पून Cooking Oil mix करें और 1 tsp Mango essence mixture में शामिल करेंगे और फिर से केक के बैटर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। केक का बैटर तैयार है। अब इसे सांचे में डालेंगे। सांचे को हमने बटर पेपर और ऑयल लगाकर पहले से तैयार किया हुआ है। 8 इंच का हमारा सांचा है। 2-3 बार ऐसे टैप टैप करेंगे और पतीले को 15 मिनट पहले हाई फ्लेम पे प्री हीट करेंगे और फिर केक का बैटर रखने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पर 35 मिनट के लिए केक को बेक करेंगे। 35 मिनट हो चुके हैं। स्टिक डाल के देखते हैं, अगर स्टिक गीली हुई तो मज़ीद 5 मिनट और बेक करेंगे। स्पंज हमारा तैयार हो चुका है। रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। आधा Cup पानी और 1 टेबलस्पून Icing Sugar से शुगर सिरप तैयार करेंगे। केक की फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए full chilled 1 and half cup sweet whipping cream लेंगे और 1 tsp Mango essence शामिल करके क्रीम को मिक्स करेंगे। 5 से 6 मिनट में क्रीम का वॉल्यूम ट्रिपल हो जाएगा। देखें फ्रॉस्टिंग इस तरह से स्टिफ होनी चाहिए। केक भी हमारा रूम टेम्परेचर पे ठंडा हो चुका है। केक देखिए माशाल्लाह हमारा बहुत सॉफ्ट तैयार हुआ है। जितने अच्छे हमारे अंडे बीट होंगे उतना ही अच्छा हमारा केक का स्पंज बनेगा। अब केक को ट्रिम करना है तो इसलिए जो ऊपर वाला पार्ट है उसे हम निकाल देंगे और इस तरह से केक को ट्रिम करेंगे। केक की हमने 3 लेयर्स काटनी है। पहले एक लेयर काटेंगे, आप चाहें तो 2 लेयर भी काट सकते हैं।
अब दूसरी लेयर काटी है। अब केक की बेस पे थोड़ी सी क्रीम लगाएंगे और इस तरह से सेट करेंगे और शुगर सिरप अच्छे तरीके से लगाएंगे ताकि केक ड्राई ना हो। अब इस पे फ्रॉस्टिंग लगाते हैं। इस तरह से फ्रॉस्टिंग लगाएंगे और एक स्पैचुला की मदद से इसे प्लेन कर लेंगे। केक की फर्स्ट लेयर पे फ्रॉस्टिंग अच्छी तरह से प्लेन हो गया। अब इस पर mango चंक्स रखेंगे और दूसरी लेयर लगाएंगे केक की और हल्के हाथों से प्रेस करेंगे, शुगर सिरप लगाएंगे और केक की फ्रॉस्टिंग इसी तरह से लगा के प्लेन करेंगे। थोड़ी थोड़ी सी क्रीम साइडों पे भी लगाते जाएंगे। टेबल टर्नर को इस तरह से घुमाते हुए क्रीम लगाएंगे, इससे बहुत अच्छी क्रीम जो है केक पर सेट होती है। Mango चंक्स रखेंगे और अब तीसरी लेयर लगाएंगे, इसी तरह से शुगर सिरप डालेंगे, केक फ्रॉस्टिंग लगाएंगे और स्पैचुला की मदद से ऐसे पहले ऊपर से बिल्कुल प्लेन करेंगे और साथ साथ साइडों से भी प्लेन करते जाएंगे। टेबल टर्नल को घुमाते जाएंगे और इस तरह से ऊपर से और साइडों से प्लेन करते जाएंगे। अब साइडों पे भी व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे और इस तरह से एक स्क्रैपर की मदद से इसे प्लेन करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा प्लेन हो रहा है। टर्न टेबल को घुमाते हुए इसकी एजेस बहुत अच्छे बनते हैं, बिल्कुल स्मूथ हो गया है। और ये जो इसके एजेस हैं इसको ऐसे स्पैचुला की मदद से शार्प करेंगे। केक भी अच्छी तरह से फ्रॉस्टिंग लग चुकी है। अब आप जिस तरह मर्ज़ी चाहें इसकी डिज़ाइनिंग करें। फूल बनाएंगे, Mango चंक्स रखेंगे, Mango जैम लगाएंगे और ड्रिपिंग बनाएंगे, चेरीज़ रखेंगे। एक बेहतरीन mango cake without oven बन के तैयार हुआ है। केक को तीन घंटे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखेंगे और फिर सर्व करेंगे। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें।